subscribe to our youtube channel and press the bell icon to get the latest updates नमस्कार मेरे नाम पिंटू शिंग्यादो है और आप देखना शुरू कर चुके हैं नियोज लाइब दोस्तो है एक समय जिस मुकतार अंसारी को पुरवांचल समेद पुरे देश में उत्तर पदेश में खास करके तूदी बोलती थी राजे सरकारे भी जिनके सामने चूप जाती थी वह मुकतार अंसारी अब दुनिया में नहीं रहे कहा जाता है कि जब गाजी पुरिया पुरवांचल की किसी राके में उनका काफिला निकलता था तो सड़क पर चल रहे लोग पीछे हड़ जाते थे लंबे समय तक मुकतार अंसारी उत्तर पदेश के सबसे बन कर रहे बता दे कि पिछले दीनों मुकतार अंसारी की बांदा जीला अस्पतल में विलाज के दोरान मौत हो गई मौत का कारण हार्ट अटेक आना पदाय जा रहा है मंगर जिस नामी घिरामी अंसारी परिवार से मुकतार अंसारी संबंद रखते हैं वो हार्ट अठेक स मुक्तार की मौत मानने के लिए तयार नहीं है बावबली मुक्तार अनसारी के भाई और गाजीपूर के सांशद अफजाल अनसारी समयत पूरे अनसारी परिवार का कहना है कि मुक्तार को जेल में जहर देकर मरा गया है इस बीच अफजाल अंसारी ने अब एक बड़ा बयान देकर पुर्वांचल में सनसनी मचा दी है जी हाँ, उन्होंने कहा है कि अभी ये कहानी खत्म नहीं हुई है भावबली मुक्तार अंसारी के भाई सांशद अफजाल अंसारी ने अपने भाई की मौद पर कहा कि मुक्तार अंसारी की मौद के बाद अगर सरकार समझ रही है कि हमने इस कहानी का एंड कर दिया है तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है, ये कहानी तो अभी शुरू होगी इसके बाद अफजाल अंसारी का एक बयान और सर्चा में आ गया, अफजाल अंसारी ने मुकतार अंसारी की ताकत को भी शब्दों में बया किया, उन्होंने कहा कि किसी की आवकाद कितनी होती है, उसकी पहचान उसकी आकरी यात्रा से पता चल जाती है, मुकतार अंसारी की अ अफ़जाल अनसारी ने बड़ा ही अज़ीब दावाभी किया, उन्होंने कहा है कि मुक्तार के 100 को खास तरह से दफनाया गया है, इससे आने वाले 20 सालों तक 100 की जाच हो सकती है, आने वाले समय में नाखुन और बाल से मौत के कारणों का पता लगाया जा सकता है, अफ़जा होगा कि ये मामला आगे क्या जाकर रंग लेता है, बाकि आपको क्या लगता है इस मामले को लेकर जिस तरीके से लगातार, आप फ़जाल अनसारी इस तरीके की बाते कर रहे हैं, उस पर अपनी परति के लिए बताईएगा.